In this video we will see how to make notes for UPSC. We will focus on how to make notes for UPSC prelims as well as mains, ठीक है, बट मेनली अपन मेंस के लिए देखेंगे because mainly इसी के लिए इंपॉर्टेंट होता है। Prelims के लिए ज़्यादातर लोग डायरेक्टली बेसिक बुक्स और जो करंट अफेयर के सोर्स फॉलो करते हैं उसको ही फॉलो कर लेते हैं। अलग से बहुत सारे लोग नोट्स बनाते हैं बट बहुत लोग ऐसे भी हैं जो नोट्स नहीं बनाते हैं। तो अपन थोड़ा थोड़ा आइडिया लेंगे दोनों के बारे में। मैं अपनी तीन चार साल की जर्नी में मैंने किस तरीके से नोट्स बनाए, किस तरीके से इवॉल्व हुए मेरे नोट्स, कैसे मैंने उनको ज़्यादा इफेक्टिव कंप्रहेंसिव बनाया, वो सारी लर्निंग्स मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। तो मैंने सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो सीखी वो ये थी कि that you need to have clarity of the sources. आपको ये पता होना चाहिए, आपको ये क्लियर कट होना चाहिए कि आपको कौन से सोर्स फॉलो करने हैं जिससे कि आप उनसे ईजिली नोट्स बना सकें। तो सबसे पहली चीज़ है clarity of source to follow. Prelims के लिए सोर्सेज बहुत क्लियर होते हैं, है ना। Prelims के लिए इतना, इसीलिए इतना ज़्यादा दिक्कत नहीं होता। ऑल्दो Prelims कठिन आता है बट आपको कभी ये इतना ज़्यादा डाउट नहीं रहता कि यार मैं क्या अलग से अलग पढ़ लूँ, because जो चीज़ें हैं वो फिक्स हैं। ये बेसिक बुक्स हैं, ये करंट अफेयर का सोर्स है, ये पीवाईक्यू है, ये मॉक्स हैं, इतना आप कर लीजिए, आपका हो सकता होने के चांसेस हैं, ठीक है। तो बेसिक बुक्स हैं, पी टी थ्री सिक्सटी फाइव है, पी वाई क्यू है, इसके साथ आप मॉक्स जोड़ लीजिए और भी एक आध चीज़ जो भी आपको जोड़नी है वो जोड़ लीजिए, ये क्लैरिटी रहती है, ठीक है। लेकिन मेंस के लिए सोर्सेज की क्लैरिटी इतनी ज़्यादा नहीं रहती। So you need to define your sources. आपको कौन से सोर्स पढ़ने हैं, कौन से सोर्स से नोट बनाना है, ये आपका डिफाइंड पता होना चाहिए आपको, तभी आप अच्छे से नोट्स बना पाएंगे और उन्हें याद कर पाएंगे। तो क्या क्या सोर्स हो सकते हैं, कोई भी बुक्स हो सकती हैं, कोचिंग के नोट्स हो सकते हैं, है ना। कोचिंग ज्वाइन करना जरूरी नहीं है, आप फ्री में नोट्स मिलते हैं वो भी मंगा सकते हैं। Then toppers के नोट्स फ्री में अवेलेबल रहते हैं, बहुत सारे टॉपर्स डाल देते हैं। मॉक आंसर्स जो कोचिंग में आप मॉक दे रहे हैं उनके मॉक आंसर्स काफी अच्छे रहते हैं, वो कर सकते हैं। डेली आंसर राइटिंग बहुत सारी कोचिंग्स हैं, जैसे कि आप अलग अलग कोचिंग्स हैं, I S Baba, insights, फॉर्माइज, बहुत सारी हैं। कोई एक पर्टिकुलर में ध्यान देने की जरूरत नहीं है, कोचिंग इंपॉर्टेंट नहीं है, बट इंपॉर्टेंट ये है कि बहुत सारी कोचिंग डेली क्वेश्चंस निकालती हैं, वो क्वेश्चंस आप कवर कर सकते हैं, ठीक है। वो जैसे कि आपको कोई भी टॉपिक है, जैसे कि आपको कोई भी टॉपिक करना है, जैसे कि सपोज एनजीओ करना है टॉपिक आपको, आपने NGO UPSC daily answer writing डाला तो बहुत सारी कोचिंगों के डेली आंसर्स आ जाएंगे, है ना, डेली क्वेश्चंस आ जाएंगे और साथ में उनके आंसर्स भी रहेंगे। तो वो दस पंद्रह क्वेश्चंस में लगभग सारी चीजें कवर हो जाती हैं। तो इस तरीके से आप नोट्स बना सकते हैं उनके थ्रू, या फिर आप कोचिंग की साइट्स देख सकते हैं। जैसे कि आपने एनजीओ यूपीएससी डाला तो बहुत सारी कोचिंग की साइट्स आ जाएंगी, उनमें नोट्स, शॉर्ट नोट्स रहेंगे और जो करंट में चल रहा है उसके बारे में रहेगा, तो इससे आप नोट्स बना सकते हैं। तो आपको डिफाइन करना पड़ेगा, ये सारी चीजें करना जरूरी नहीं है, बट इनमें से कुछ चीजें आपको डिफाइन करनी पड़ेंगी जहां से आप नोट्स बनाने वाले हैं। जैसे कि ठीक है, जैसे कि वैल्यू एडेड मटेरियल भी बहुत सारी कोचिंग निकालती है, वो भी अच्छे रहते हैं। तो इनमें से कुछ चीजें आपको तय करनी पड़ेंगी, यार ये मुझे अच्छा लग रहा है, मुझे इसमें सही लगेगा, मैं इससे बना पाऊंगा और वहीं से मैं नोट्स बनाऊंगा। तो सबसे पहली चीज है clarity of source to follow या क्लैरिटी ऑफ सोर्स जहां से आपको नोट्स बनाने हैं।
Then second thing is select things that can be done without note making. ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब हर चीज़ के नोट्स नहीं बनाए जा सकते, जैसे लक्ष्मीकांत है या स्पेक्ट्रम है, कई लोग इसके भी नोट्स बनाते हैं और बहुत सारे टॉपर्स ने भी कहा है कि वो इसके बनाते थे, लेकिन ज़्यादातर लोग आप देखेंगे तो इसके नोट्स नहीं बनाते, उसी बुक में मार्क कर लेते हैं या नोट्स बनाएंगे भी तो बहुत कम बना लेते हैं। तो आपको ये पहले देखना होगा कि कौन सी ऐसी चीज़ है जिसे आप अवॉइड कर सकते हैं, जिसके आप नोट्स नहीं भी बनाएंगे तो चल जाएगा। जैसे लक्ष्मीकांत है, स्पेक्ट्रम है या अदर बेसिक बुक्स है, जो भी बेसिक बुक्स हैं उनमें से अगर आप नोट्स नहीं भी बनाएंगे, डायरेक्टली बुक से पढ़ेंगे तो भी काम चल जाएगा। अगेन मैं रिपीट कर रहा हूँ, बहुत सारे लोग बनाते हैं, आप अगर नोट्स बना के ही पढ़ते हैं तो डेफिनेटली आप बना सकते हैं, बट अगर आप नहीं बनाते हैं, आपको ये लग रहा है आपको एक बर्डन है नोट्स बनाना, ये मेनली उन्हीं के लिए लेक्चर है, ज़्यादातर लोगों को इतना अच्छा नहीं लगता नोट्स बनाना, या लगता भी है तो पता नहीं रहता कैसे बनाएं, तो उनके लिए मेनली है कि अगर आपको ये लग रहा है, आप ये सिलेक्ट करना चाह रहे हैं कि यार मैं इनके नोट्स बना लूँ और इनके अवॉइड कर दूं, तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनके आप अवॉइड कर सकते हैं बेसिक बुक्स के, लक्ष्मीकांत, स्पेक्ट्रम वगैरह के। डायरेक्टली आप बुक से भी पढ़ेंगे तो भी उतना ही इम्पैक्टफुल होगा जितना कि नोट्स से पढ़ना होगा। Then when to make, मतलब आप बुक पढ़ रहे हैं तो आप बुक पढ़ते ही बना लें नोट्स या बाद में बनाएं। अपार्ट फ्रॉम the, यहाँ मेरा आइडिया थोड़ा दूसरों से अलग है, ज़्यादातर लोग कहते हैं कि दो या तीन रीडिंग के बाद बनाएं, बट मेरा आइडिया अलग है। अगर आप बेसिक बुक्स के नोट्स बना रहे हैं तो आप पहली रीडिंग में बना लें, ठीक है, फर्स्ट रीड, फर्स्ट रीडिंग में ना बनाएं, सॉरी पहली रीडिंग में ना बनाएं, because basic books जब आप पढ़ते हैं तो आपको बहुत कम नॉलेज होती है चीज़ों की और वो आपका बेस बन रहा है। आप पहली रीडिंग में ना बनाएं, सेकंड या थर्ड रीडिंग में बना सकते हैं। लेकिन उसके अलावा जो भी आप पढ़ रहे हैं, जैसे सपोज आपने एनजीओ गूगल किया यूपीएससी, और उसमें आपको, आपने बेसिक बुक्स ऑलरेडी पढ़ी है, अब आपने कोई भी मेंस के सिलेबस का टॉपिक उठाया, उसे गूगल किया, उससे कोचिंग के, उससे डेली आंसर राइटिंग या कोई कोचिंग का नो-, कोचिंग के नोट्स है या कोचिंग की साइट में जो दिए रहते हैं नोट्स या कहीं भी से भी आप पढ़ रहे हैं, तो आप पहली रीडिंग में ही नोट्स बना सकते हैं। Because ऐसा क्यों कह रहा हूं, because ज्यादातर लोग दूसरी बार देखेंगे ही नहीं। आप ये सोचेंगे यार मैं पहली रीडिंग कर लूं, समझ लूं इसे, फिर नोट्स बाद में बना लूंगा, तो वो कब, बहुत लोग ऐसा कहना तो ये तरीका ज्यादा अच्छा है कि आप पहली रीडिंग में ना बनाएं, दोबारा पढ़ें फिर बनाएं, लेकिन ये प्रैक्टिकल इतना इम्पैक्टफुल नहीं रहता, ठीक है, क्योंकि ज्यादातर लोग करते ही नहीं, ज्यादातर लोग दोबारा देखेंगे ही नहीं। तो आपको अगर बेसिक आइडिया है चीजों का तो आप पहली रीडिंग में भी पढ़ के बना सकते हैं notes. Then try to keep them short, as short as possible. जितने शॉर्ट हो सकते हैं उतने शॉर्ट आप रखें नोट्स को, जिससे कि आप उसे मल्टीपल टाइम्स रिवाइज कर सकें। देखिए नोट्स बनाने का मोटिव क्या है, one and only motive, one and only motive is to revise the notes, ठीक है। आप इजीली कोई भी चीज रिवाइज कर सकें, इसीलिए नोट्स बनाए जाते हैं। तो अब अगर आप कब रिवाइज कर पाएंगे बार बार उसे, जब आप शॉर्ट रखेंगे तो शॉर्ट नोट्स बनाएं। Then very important to add special things. Special things यानी वैल्यू एडिशन, जैसे फैक्ट्स हैं, डाटा हैं, कमिटी हैं, डायग्राम्स हैं, रिपोर्ट्स हैं, सुप्रीम कोर्ट जजमेंट हैं, लॉज हैं, स्कीम्स हैं, इन्हें आपको सेपरेटली ऐड करना है, इसे हाईलाइट कर लीजिए। सेपरेटली आपको लिखना है। कोई भी टॉपिक का आप नोट बना रहे हैं, प्रेशर ग्रुप, एनजीओ या किसी भी चीज का कोई भी आप टॉपिक ले लें, उस पर अगर आप नोट्स बना रहे हैं तो आपको अलग से data, fact, judgement, diagram, report, laws, schemes ये नोट करनी पड़ेंगी, अलग से उसी पेपर में जहां भी आप बना रहे हैं, साथ में एक लाइन में नहीं ऐड कर सकते कि आप यहाँ लिखने लगे और यहाँ आपने एक डाटा ऐड किया और ये लाइन खत्म कर दी, तो उस पर आपका इतना ध्यान नहीं जाएगा। आपको अलग से जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो लिखनी पड़ेंगी और उन्हें बार बार रिवाइज करना पड़ेगा, because ये चीजें बहुत वोलेटाइल होती हैं और भूल जाती हैं। और ऐसा क्यों है? Because general चीजें जो हैं, जैसे कोई भी एक, जैसे वन नेशन वन इलेक्शन का टॉपिक बहुत इस समय न्यूज में है, एक छोटा सा टॉपिक है, उस पर आपने नोट्स बनाए फेवर में, अगेंस्ट में और फिर वे फॉरवर्ड। तो इसकी जो जनरल पॉइंट्स हैं वो ज़्यादातर लोग अगर बार बार इतना पढ़ते हैं अपन कहीं करंट अफेयर्स मैगजीन्स में, न्यूज़पेपर में या इधर उधर, तो अपन को जनरल पॉइंट्स तो वैसे भी आप किसी से पूछेंगे कुछ समय बाद तो वो बता देगा, लेकिन उन जनरल पॉइंट्स को खास क्या बनाएगा, आपको अलग क्या बनाएगा, वो यही वैल्यू एडिशन है। तो ये वैल्यू एडिशन आपको याद होने चाहिए और उनको याद करने के लिए आपको उसके सेपरेट नोट्स बनाने हैं। जैसे आपने कोई भी टॉपिक पर बनाया तो उसके स्टार्ट में ही या उसके एंड में कहीं आप अलग से ये सारी चीजें लिख लें और उन्हें बार बार रिवाइज करें। Then do not write points that are implied and that you know, specially in your final notes. आप, आपको ये आप ध्यान रखिए कि जो भी पॉइंट आपको पता है ऑलरेडी, जैसे कोई भी पॉइंट है, कोई भी एक टॉपिक है पॉवर्टी के ऊपर है, अब पॉवर्टी के अगर इंप्लीकेशंस पे आप नोट बना रहे हैं, एक उसका पार्ट ये हो गया, सब पार्ट की इंप्लीकेशंस क्या होते हैं, तो ये आपको पता है, जनरल चीजें हैं बहुत, आप इजीली सोच के एक आध बार पढ़ के उसे याद हो जाएंगे आपको, है ना। आपको इतना ज्यादा उसे रटने की जरूरत नहीं है कि लिख के याद कर रहे हैं आप। स्पेशली आप जब फाइनल नोट्स अपने बना रहे हैं तो इनमें ये चीजें आप नहीं ऐड करेंगे तो ज्यादा यूजफुल रहेगा, because उससे आपके शॉर्ट होते जाएंगे notes. Then can learn from, you can learn from others notes. जो भी टॉपर्स के नोट्स डले रहते हैं उनसे आप लर्न कर सकते हैं। ये मैंने एक बहुत पहले वीडियो बनाई थी how to make notes, उसमें भी ये मैंने बताया था, ये इतने पॉइंट्स तो नहीं बताए थे बट ये मैंने अपने नोट्स डाले थे और उसके थ्रू बताया था कि कैसे आप एक जो मेंस में टॉपिक दिया है उसे सब डिवाइड कर सकते हैं और उसके नोट्स बना सकते हैं। ये अगेन मैं थोड़ा, इस, थोड़ा शॉर्ट में बता देता हूँ, अगर आपको डिटेल में जानना है तो आप वो वीडियो देख सकते हैं, है ना, how to make notes मेरे चैनल में मिल जाएगा आपको। जैसे कि ये प्रेशर ग्रुप पर नोट्स हैं, प्रेशर ग्रुप एक मेंस का टॉपिक दिया है, ठीक है, पॉलिटी में, पॉलिटी एंड गवर्नेंस वाले इसमें, तो प्रेशर ग्रुप पे किस किस हेडिंग पे आप नोट्स बना सकते हैं, ये मेरे नोट्स हैं, ये है ना, मैंने फोटो खींची है। सबसे पहले definition, group of people who are organised actively to promoting, for promoting and defending their common interest, एक सिंपल सी डेफिनेशन लिख ली, ठीक है। कोई भी क्वेश्चन प्रेशर ग्रुप पे आ रहा है तो डेफिनेटली इसी से आप स्टार्ट करेंगे। Then reasons for formation, क्यों इतने फॉर्म हो रहे हैं ये लिख लिए। अब ये मेरा मोटिव यहाँ पढ़ाना नहीं है तो मैं आपको पढ़ के नहीं बताऊंगा क्या लिखा है, मैं आपको ये बता रहा हूँ कि मैंने क्या क्या लिखा है। सबसे पहले डेफिनेशन, ठीक है, reason for formation, then what are the examples of pressure group. इतने लिखने की जरूरत नहीं है, मैंने इतने ज्यादा नहीं पढ़ता नहीं था मैं से बार बार, आप एक दो तीन एग्जाम्पल आप याद कर सकते हैं, खासकर बिजनेस ग्रुप, फार्मर्स ग्रुप, है ना, इन सब ग्रुप्स के। Then what are the positives and negatives, common sense की बात है, आप किसी भी चीज पे बना रहे हैं तो उसका पॉजिटिव नेगेटिव वे फॉरवर्ड, ये तो तीन चीजें कॉमन ही होती हैं, तो positive and negative pressure group के, ठीक है।
इसके अलावा कुछ चीजें अलग होती हैं, जैसे कि जो आप खुद नहीं सोच सकते। प्रेशर ग्रुप का अगर टॉपिक है तो इस पर आप खुद, आप खुद बैठ जाइए, कोई भी टॉपिक लीजिए, उस पर आप क्या सोचेंगे, उसको सब डिवाइड कैसे करेंगे। प्रेशर ग्रुप का टॉपिक है, उस पर आप खुद क्या सोच सकते हैं, डेफिनेशन क्या होगी, क्यों बन रहे हैं, पॉजिटिव क्या है, नेगेटिव क्या है, गवर्नमेंट स्कीम्स क्या है, वे फॉरवर्ड क्या है, ये आप कोई भी कॉमन सेंस लगा के सोच सकते हैं। कोई भी जिसके भी थोड़ा भी कॉमन सेंस होगा वो सोच सकता है। बट कुछ चीजें उस टॉपिक की ऐसी रहती हैं जो आपके दिमाग में नहीं आएंगी, आपको जब वो मिलेंगी तभी आएंगी, जब आप उसे देखेंगे तभी आप उसे सोच पाएंगे हाँ यार इस, इस तरह का क्वेश्चन भी बन सकता है। तो ये आपको कहाँ मिलेगा, डेली आंसर राइटिंग से, पीवाईक्यू से, मॉक से, एटसेट्रा। ये कुछ स्पेशली सोर्स होते हैं, यहाँ से आपको मिल जाएगा। जैसे कि प्रेशर, जैसे कि PPS political party versus pressure group, ये है कि इनमें सिमिलैरिटी क्या है, डिफरेंस क्या है, ठीक है। ये खुद आप नहीं सोच सकते कि यार प्रेशर ग्रुप में इस पर भी आ सकता है क्वेश्चन, आप इन सब में देखेंगे आपको मिलेगा तो आप ऐड कर लेंगे। Then role, role of pressure group in the policy formation, ये कुछ Indian, Indian versus, Indian versus western pressure group, इसमें डिफरेंस क्या है, सिमिलैरिटीज क्या है, ठीक है। Why industrial groups are more effective, why farmer group are more effective, how to write the conclusion, introduction आपने डिसाइड कर लिया, कंक्लूजन कैसे लिखेंगे। इसके अलावा गवर्नमेंट स्टेप्स क्या ली गई हैं प्रेशर ग्रुप के लिए, ठीक है, वे फॉरवर्ड क्या है प्रेशर ग्रुप का। और आप देख सकते हैं वुमेन प्रेशर ग्रुप है ना, environmental pressure group, tribal pressure group, इस पे दो तीन आपको बहुत पॉइंट पता होने चाहिए। तो ये सारी चीजें, ये सब हेडिंग मुझे कहाँ से मिली कि यार प्रेशर ग्रुप में मैं डेफिनेशन कर लूँ, positive negative, Indian western western pressure है ना, political party versus pressure group, ये सब मैं कहाँ से देख लूँ। तो ये सब मुझे सब हेडिंग मिली डेली आंसर राइटिंग से, मॉक से, है ना, कोचिंग के नोट्स वगैरह जहाँ जो भी मैंने रेफर किए थे, या जो वैल्यू एडेड मटेरियल रहते हैं कोचिंग्स के, कोई भी बुक है उनसे, इसके अलावा पीवाईक्यू से, ये सारी आप चीज़ें देखेंगे तो आपको एहसास होगा कि कुछ क्वेश्चंस हैं, there are some questions, questions नहीं, there are some topics which are frequently repeating. कुछ टॉपिक ऐसे हैं जो बार-बार रिपीट हो रहे हैं, जैसे कि pressure group versus political party, इनमें क्या सिमिलरिटी है, क्या डिफरेंस है, कैसे एक दूसरे से अलग है, ये क्वेश्चन आपको कई जगह मिल जाएगा। तो अगर कोई क्वेश्चन कई जगह मिल रहा है, मतलब कॉमन सेंस की बात है कि वो इंपॉर्टेंट है, तो वो आपको ऐड कर लेना है। इसी तरह कोई भी टॉपिक है तो उसमें ज़्यादा बड़ा नहीं रहता, कोई भी एक टॉपिक है तो जैसे कि कोई भी एक टॉपिक है तो मुश्किल से उसकी सात से आठ सब हेडिंग होती हैं। इन्हीं सब हेडिंग पे आपको शॉर्ट नोट्स आपके आपने चार पांच पेजों में बना लेने हैं और उन्हीं को बार-बार रिवाइज करना है। तो एक, एक बेसिक आइडिया था कि आप किस तरीके से नोट्स बनाते हैं, किस तरीके से मैंने नोट्स बनाए, ठीक है। हर किसी का तरीका अलग होता है और डेफिनेटली आपको अपना तरीका ही फॉलो करना चाहिए, मॉडिफाई नहीं करना चाहिए। बट कुछ चीज़ें बेसिक हैं जो आपको हंड्रेड परसेंट फॉलो करनी है, जिसमें आता है clarity of sources, value addition, ठीक है। आपको वो चीज़ें डिसाइड करना जिन पे आपको नोट्स नहीं बनाने हैं और अपने नोट्स को शॉर्ट्स रखना, और किस तरीके से आप सब हेडिंग, अ, डिसाइड कर सकते हैं, ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। So thank you all for watching the video.